ओम ग्राम ग्रीम ग्रोम साय गुरुवे नमः। स्वागत है आप सभी का मेरे भक्ति भावना यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, गुरुवार का दिन भगवान विष्णु का दिन होता है। गुरुवार का दिन देवगुरु बृहस्पति का होता है। अगर गुरुवार के दिन आप ये उपाय करते हैं तो आपकी किस्मत बदलने से कोई नहीं रोक सकता। इस गुरुवार को योग बहुत ही अच्छा बना हुआ है। इस गुरुवार को कई राशियां बेहद ही भाग्यशाली हैं। गुरुवार के दिन का यह उपाय बेहद ही चमत्कारी है। सबसे पहले आपको समझना है कि गुरुवार के देवता कौन है। गुरुवार के देवता भगवान विष्णु और गुरुवार का जो अधिकार है वह देवगुरु बृहस्पति के अधीन में है। देवगुरु बृहस्पति अगर कुंडली में शुभ स्थिति में हो तो व्यक्ति के जीवन में खुशियां ही आती हैं। जहां पर वो पैर रख देता है उसे कामयाबी हासिल होती है। दिन दूनी रात चौगुनी तरक्की बढ़ती है। नौकरी में अच्छी पोस्ट मिलती है। गवर्नमेंट जॉब के योग बन जाते हैं और अच्छी संतान और स्त्री मिलती है। यानी जो हमारी जीवन साथी होती है वह अच्छी मिलती है, हमारे मन मुताबिक मिलती है। घर में मतलब यह कि एक प्रकार से माता लक्ष्मी का वास होता है। अगर देवगुरु बृहस्पति नाराज हो गई तो इन्हीं कार्यों में आपको हानि होती है। व्यापार अच्छा नहीं चलता है, कर्ज बढ़ जाता है, नौकरी के लिए दर दर भटकना पड़ता है, घर में लड़ाई झगड़ा रहता है, अनेक प्रकार की परेशानियां सामने खड़ी हो जाती हैं। दोस्तों, गुरुवार के दिन सुबह स्नान करते समय जिनको भी परेशानी आ रही है, जल में थोड़ा सा हल्दी डाल करके स्नान करें। उसके बाद में आप देवगुरु बृहस्पति के नाम की पूजा करें। भगवान विष्णु के सामने आपको दीपक जलाना है, पांच पीली कौड़ी और ये दो हल्दी गांठ रख देनी है। साथ ही एक लोटे में आपको जल, हल्दी, चने की दाल, गुड़ डाल करके रख देना है। ओम क्लीम बृहस्पति नमः, ओम ब्रह्म बृहस्पति नमः, ओम ग्राम ग्रीम ग्रोम से गुरु नमः। इन मंत्र में से किसी भी मंत्र की एक माला जाप करके अपनी इच्छा बोल करके वह जल केले के वृक्ष पर चढ़ा दीजिए। उसके बाद में सीधा गौशाला चले जाइए। गौ माता को गुड़ लगा हल्दी, यानी गुड़ में की डली ले लें, उसमें हल्दी लगा लें, रोटी ले लें, हरी दुर्वा ले लें, गौ माता को खिला दें चने की दाल के साथ में, भीगी हुई चने की दाल के साथ में। पीपल वृक्ष के नीचे दीपक जला के सात परिक्रमा करें, इससे मनोकामना पूरी हो जाती है। मेष राशि, मिथुन राशि, कर्क राशि, सिंह राशि, तुला राशि, धनु राशि, मकर, कुंभ और मीन राशि, ये नौ राशियां जो इस दिन बेहद ही भाग्यशाली रहने वाली। अगर गुरुवार को ये उपाय आप करते हैं तो पुत्र भी मिलेगा, धन भी मिलेगा, हर प्रकार की मनोकामना पूरी होगी। देवगुरु बृहस्पति प्रसन्न हो जाए तो बहुत जल्दी पुत्र की प्राप्ति हो जाती है, नौकरी के योग लग जाते हैं, हर प्रकार की मनोकामना पूरी होती है। तो गुरुवार के दिन केला ना खाएं, साबुन ना लगाएं, मीट मांस का बिल्कुल घर में प्रयोग ना करें। इन बातों का विशेष रूप से ध्यान रखें। वीडियो को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें।